करोड़ों खर्च हुए, लेकिन फिर भी डूब गया मुजफ्फरपुर। 8 अगस्त और 9 अगस्त की जो बारिश हुई है, इस बारिश में मुजफ्फरपुर पूरा जलमग्न हो चुका है। मुजफ्फरपुर का कोना कोना पानी भरा हुआ है, जल निकासी नहीं हो रही है। करोड़ों रुपए स्मार्ट सिटी के नाम पे मुजफ्फरपुर में नाला निर्माण में, सड़क निर्माण में खर्च हुए, लेकिन एक बारिश में ये सारी की सारी योजना धराशायी हो गई। आखिरकार मुजफ्फरपुर में इतना बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है, कौन इसके लिए जिम्मेदार है? आज से 10 वर्ष पहले मुजफ्फरपुर की जो स्थिति थी, जलमग्न मुजफ्फरपुर रहता था, आज वही स्थिति मुजफ्फरपुर की बनी हुई है। लोगों ने विधायक बदल दिया, क्योंकि सुरेश शर्मा जब मुजफ्फरपुर के विधायक थे और नगर विकास मंत्री थे, उस वक्त मुजफ्फरपुर जलमग्न हुआ तो लोगों ने कहा कि सुरेश शर्मा ने अच्छा काम नहीं किया, अब इनको विधायक के रूप में हटाना ज़रूरी है। आज मुजफ्फरपुर को क्या हुआ? कौन है मुजफ्फरपुर का विधायक? विजेंद्र चौधरी, जो जनता की सुधि नहीं ले रहा है। दरअसल मुजफ्फरपुर में भ्रष्टाचार यहाँ के अफसर कर रहे हैं, यहाँ के कर्मचारी कर रहे हैं, यहाँ के नगर निगम के नगर आयुक्त कर रहे हैं, लेकिन हमेशा बलि का बकरा जनप्रतिनिधि बनते हैं। सुरेश शर्मा ने स्मार्ट सिटी मुजफ्फरपुर को दर्जा दिलाया। सुरेश शर्मा ने स्मार्ट सिटी के नाम पे मुजफ्फरपुर को करोड़ों रुपए फंड दिलाए, लेकिन मुजफ्फरपुर के नगर आयुक्त भ्रष्टाचार करते हुए मुजफ्फरपुर की जो स्मार्ट सिटी की योजनाएँ हैं, इसमें गलत एजेंसियों को टेंडर देके गलत तरीके से नाली निर्माण करवाकर मुजफ्फरपुर को डुबाने का काम किया। लेकिन दरअसल किसी अफसर पे नीतीश कुमार कोई कार्रवाई नहीं करते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार के भ्रष्टाचार की जड़ें अफसरें होते हैं, अफसर होते हैं, क्योंकि अफसर भ्रष्टाचार करके पैसा नीतीश कुमार के पास पहुंचाते हैं, इसलिए नीतीश कुमार लीपापोती का काम करते हैं, किसी अफसर के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। और जिसका ताज़ा उदाहरण है मुजफ्फरपुर का जल जमाव की स्थिति। करोड़ों खर्च हो गए, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। अखबार में न्यूज आएगी, थोड़ी बहुत बयानबाजी होगी, जैसे ही पानी निकल जाएगा सारी बातें फाइलों में दब जाएगी। स्मार्ट सिटी के नाम पे मुजफ्फरपुर को जो लूटा जा रहा है, जिसके लिए मुजफ्फरपुर के नगर आयुक्त, आईएएस नगर आयुक्त, लोग कहते हैं कि आईएएस बहुत अच्छे अधिकारी होते हैं, लेकिन आईएएस नगर आयुक्त एसी कमरों में बैठकर टेंडर का खेल खेलते हैं, अपने परिचितों को, अपने चाहने वालों को टेंडर देते हैं और शहर को डुबा रहे हैं। अगर नगर आयुक्त अगर कामयाब हैं, नगर आयुक्त अगर योग्यता वाले हैं, तो अभी पूरे मुजफ्फरपुर के उनचासों वार्डों का दौरा करें, वो भी पैदल या बाइक से करें, उनको ज़मीनी स्थिति पता होगी, चल जाएगी। कितना विकास मुजफ्फरपुर का हुआ है, ये पता लगाने के लिए नगर आयुक्त पूरे मुजफ्फरपुर का दौरा करें, वो भी पैदल।